तो अभी हम यहाँ पर Eastern Coastal Plain and Western Coastal Plain को यहाँ पर study करेंगे यह कौन सा है यह Western Coastal Plain है और यह है Eastern Coastal Plain तो सबसे पहले यहाँ पर Western Coastal Plain को कुछ local names, original names यहाँ पर दियेगे उनको देखेंगे तो यहाँ पर यह जो region है यह यहाँ पर द्वारका Island है तो यह जो द्वारका से लेके यहाँ पर दमन तक हमें जो Coastal Plain दिखाए देता है उसे हम यहाँ पर काथियावर Coastal Plain कहते है और दमन से यहाँ पर गोवा तक हमें जो Coastal Plain दिखाए देता है तो यह सब नाम देखने के बाद अभी western coastal plain की कुछ खासियत कुछ characteristics हम देखेंगे तो यहाँ पर जो western coastal plain जो है हमें एक चीज हम यहाँ पर ध्यान में रखने है कि यहाँ पर जो western घार्ट है जो western घार्ट में जो भी rivers यहाँ पर जिनका origin है वहाँ से west flowing जो rivers है वो कैसे comparatively बहुत small rivers है जैसे कि rapids के form में हमें दिखाई देती है इसके बज़े से यहाँ पर western coastal plain पर हमें ज़्यादा डेल्टाज का formation कम दिखाई देता है और हमें ज़्यादा तर यहाँ पर issues form होते हुए दिखाई देती है यह जो issues में भी अगर हम केरल की तरफ देखेंगे तो यहाँ पर दो lakes हमें आपर important देखेंगे जैसे कि वेंबानाड हो गया, अस्तामुडी हो गये तो इस तरीके के जो lakes है, इस तरीके के lakes में हमें यहाँ पर rivers के थुरूफ यहाँ पर backwaters हमें यहाँ पर दिखाई देता है इनी backwaters को यहाँ पर कयाल इस नाम से जाना जाता है तो अभी हमने देख लिया कि यह जो western coastal plane है जो द्वारका से लेके कन्या कुमरी तक हमें दिखाई देता है लेकिन जो western coastal plane है इसकी एक characteristic है जैसे कि यह submerged coastal plane है तो यह जो submerged coastal plane है इसके वजह से यहाँ पर बहुत सारे harvars या फिर ports भी हमें यहाँ पर दिखाई देते जैसे मुंबई port हो गया, कोचीन, मैंगलोर, मरमा गोवा, उसके बाद कांडला port, माजगाव डॉक यह सब important ports हमें यहाँ पर western side में दिखाई देते हैं बहुत सारे ports हमें यहाँ पर दिखाई देते हैं तो इसके पिछे का reason क्या है क्या है क्योंकि यह submerged coastal plane है उसके बाद यहाँ पर हमने इसका regional division देख लिया था जैसे कि गुजरात में कच्छ या फिर कत्यावार कोस्ट कहा जाता है इसे गुजरात में महाराष्ट्र में यहाँ पर इसे कोकन कोस्ट गोवा में गोवान कोस्ट और उसके बाद करनाटक और केरला में इसे मालाबार कोस्ट कहते हैं उसके बाद western coast की एक खासी है थे कि ये middle में हमें यहाँ पर narrow दिखाए देता है और north में और south में हमें लगबग इसकी जो वीरते ये बढ़ते हुए दिखाए देती है इसके बाद यहाँ पर maximum rivers यहाँ पर delta form नहीं करती है इसको ध्यान में रखना है लेकिन यहाँ पर कयाल में हमें एक separate एक distinguished type का feature दिखाए देता है जिसका नामें कयाल में उसको हम यहाँ पर कयाल कहते हैं यह backwaters भी कहते हैं यह जो कयाल का region जो है जैसे कि वेंबनाड लेक अस्तामोडी लेक यहाँ के जो रिजन है इस रिजन में कयाल किस चीज़ के लिए फेमस है जैसे fishing हो गया, inland navigation हो गया, tourism, sports के लिए यहाँ पर यह फेमस है यहाँ पर एक important sport की activity भी होती है जैसे कि Nehru Trophy आपने इसके वीडियो देखे होंगे बहुत सारी लंबी लंबी ऐसी boats होती है ओके हमाँ पर बहुत सारे लोग ऐसे बैटे होते हैं और इनके अंदर race होती है वेल्लम कली, boat rest, नेरो ट्रोफी जो वेल्लम कली जगा पर यह boat rest होती है तो इसे ध्यान में रखना है ओके वेल्लम कली boat rest, पुन्नमडा कयाल में होती है तो इसे ध्यान में रखना है उसके बाद यहाँ पर अब यह eastern coastal plane होने के बाद हम थोड़ी बहुत यहाँ पर western coastal plane होने के बाद अभी हम यहाँ पर eastern coastal plane के बारे में जान करे लेंगे सेम तरीके से यहाँ का जो regional name से उसको ध्यान में रखेंगे जैसे कि यह ओडिसा के अंदर यहाँ पर eastern coastal plane को हम यहाँ पर उटकल plane के थे हैं उटकल plane है यहाँ पर इसको कहते हैं उसके बाद यहाँ पर आंद्र प्रदेश में हम इसको नदन सिरकार्स कहते हैं उसके बाद यहाँ पर उसके नीचे तमिल नडो में हम इससे क्या कहते हैं कोरो मंडल कोस्ट इससे ध्यान में रखना है अब यहाँ पर eastern coastal plane जो है यह सुबर नरेका river से लेके कन्या कुमारी तक हमें दिखाई देता है और उसी तरीके से eastern coastal plane यहाँ पर कैसे है it is wider than western coastal plane western coastal plane हमने कैसे देखा था कि वो center के part में थोड़ा narrow है और north and south में थोड़ा सा wide होते जाता है और western coastal plane से compare करेंगे तो eastern coastal plane कैसे है comparatively wider है और क्यूँ wide है और why it is wider than western coastal plane because of large scale erosion and deltas formed by rivers तो यह जो rivers के बज़े जो deltas form हुए है उसके बज़े से और rivers के ही यहाँ पर बहुत ज़्यादा large scale जो erosion हुआ है उसके बज़े से यहाँ पर यह जो eastern coastal plane है यह वो कैसा है वाइड है ओके जैसे कि यहाँ पर लेक कोलेरों भी दिखा जेता है क्रिश्न रिवर और गोदावरी रिवर के डिल्टास के बीच में उसके बाद जो eastern coastal plane है जैसे कि हमने देखा था western coastal plane यहाँ पर submerged coastal plane है यह submerged coastal plane है उसी तरीके से यह जो eastern coastal plane है ओके eastern side का जो coastal plane है यह emerging coastal plane है तो इससे ध्यान में रखना है अब यहाँ पर it is an example of यह example है थोड़ा spelling mistake हो जाता है ओके हाथ से लिखा इसलिए तो इसके पीछे जब टेक्टोनिक moment हुई थी वह reason है जब यह जो यूरेशियन प्लेट के साथ हमारा जो इंडेन प्लेट जब उन दोनों का कोलिजन हुआ था उस समय यह फॉर्म हुआ था ओके यह फिजिकल जोग्राफिय में हम देख चुके तो उसके बाद यह जो American coastal Plane होने के बज़े से यहा पर बहुत कम यहाँ पर ports fuand harbors हमें दिखाए हूऍट03 प्लेटaine तो continental shelf की जो यहाँ पर extension जो है वो लगबग 500 km तक हम यहाँ पर दिखाई देता है तो इस तरीके से हमने यहाँ पर western and eastern coastal plane को यहाँ पर देख लिया अब इनके जो regional forms है जैसे यह काथियावार coastal plane हो गया फिर यह कोकन coastal plane हो गया इनको भी हम यहाँ पर थोड़ा वक देख लेते हैं उनके बारे में भी हमने information लिये तो यहाँ पर जो काथियावार coastal plane है यह यहाँ पर द्वारका आइसलेंड से लेके दमन तक हम यहाँ पर दिखाई देता है तो यह जो काथियावार coastal plane है यह रन ओफ कच एंड दमन के बीच में हम यहाँ पर दिखाई देता है उसके बाद यहाँ पर जो कोकन coastal plane है इस वन अप दी इंपोर्टन coastal plane क्योंकि यह दमन से लेके गोवा तक इन दोनों के बीच में तो हम यहाँ पर यह पर यह गोवा और महाराश्टम यहाँ पर दिखाई देता है उसके बाद यहाँ पर बहुत साधा यह it is consequently dissected plane क्योंकि बहुत सरे rapids and small rivers यहाँ पर present है उसके बाद यहाँ पर यह जो small small rivers यहाँ पर western guard से आती है तो उनके बज़े से यहाँ पर यह valleys, creeks and ridges हम यहाँ पर दिखाई देते है तो यह से धान में रखना है यह कोकन का coastal plane है उसके बाद यहाँ पर जो उसके नीचे वाला coastal plane है जो हमें करनाटक एंड केरला में दिखाई देता है उसका नामें मालाबार coastal plane यह जो मालाबार coastal plane है यह गोवा से लेके कण्या कुमारी तक है इस दि कोस्ट लैन आफ इमर्जंस यहाँ पर यह जो मालाबार coastal plain है यह नीचे वाला एक्चुली यह जो सब परटे western coastal plain का it is the coastline of emergence भी इसे कहा जाता है इसका जो southern region है यहाँ पर ज्यादा rainfall होता है कहाँ पर मांसून के region में क्योंकि मांसून एंटर हैं से जब कर गा तो यहाँ पर बहुत जादा rainfall होता है तो इसे ध्याद में क्योंकि यहाँ पर important चीज यह है कि it is the coastline of emergence नीचे वाला पार्ट southern वाला पार्ट अब यहाँ पर उसके बाद जब हम eastern side में देखेंगे तो उटकल coast जो है जो सबसे उपर हमें ओडिसा में दिखाई देता है तो उटकल coast की खासियत का है कि it extends from the north of सुबरनरे का river to the महानदी डेल्टा महानदी डेल्टा जहां तक है वहां तक हमें यह उटकल coastal plain दिखाई देता है उसके बाद नीचे जो आंधरा का coastal plain है जिसको हम यहाँ पर नदन सरकार भी कहते है it extends from the southern limit of उतकल plains to पुलिकत लेक जो आंधरा पदेश में वहां तक यह दिखाई देता है और यहाँ पर बहुत सारे डेल्टा दिखाई देता है मतलब यहाँ पर दो important डेल्टा जैसे कि क्रिष्णा रिवर का और गोदावरी रिवर का डेल्टा यहाँ पर हमें दिखाई देता है यह जो आंधरा का coastal plain है वहाँ पर और उसके बाद नीचे यहाँ पर तमिल नडू जो प्लेन से जो के कोरोमंडल coastal plain है तो वहाँ पर क्या है यह चेन्ने से लेके कन्या कुमरे तक दिखाई देगा और यहाँ पर कावेरी का डेल्टा हमें दिखाई देता है और इसी को यहाँ पर South India की ग्रेनरी भी कहा जाता है तो इसे ध्यान में रखना है तो यहाँ पर हमने Eastern and Western coastal plain को तो देख लिया अभी आने वाले लेक्चर में को ओके मतलब यहाँ पर North Eastern Hills भी हमें हमारे रहे गए मुझे पता है उके उनको भी देखेंगे और उसके बाद जो Peninsula Plateau के यहाँ पर जितने भी हिल से उनको देखेंगे और उसके बाद हम यहाँ पर Plateau को देखेंगे ओके सो थैंक्यू वेरी मुच एक छोटा सा बरेख लेके फिर